नमस्कार। StorywithNeety में आप सबका स्वागत है। तो आज की कहानी जो मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ, उसका नाम है समय का कालचक्र। तो आइए सुनते हैं इस कहानी को मेरे साथ, यानी आपकी अपनी नीति के साथ। अरे मुखिया जी, आप बैठिए, मैं भी आपके खाने पीने का इंतज़ाम करके आता हूँ। मुखिया के आते ही अशोक ने मुखिया जी को इशारा करते हुए कहा। फिर उसने अपनी पत्नी को आवाज़ लगाते हुए कहा, सुनती हो, मुखिया जी आए हैं। मैंने उनको बाहर चौपाल में बिठा दिया है, तुम जल्दी से चार कप चाय बना दो। और ये विशाल कहाँ है? मुखिया के बैठने के बाद अशोक ने अपनी पत्नी आलोकी को आवाज़ देते हुए कहा, अरे वो अपने दोस्तों के साथ गाँव में ही घूम रहा होगा, लेकिन ये मुखिया जी क्या करने आए हैं? इनको हमसे क्या काम पड़ गया? ज़रूर ही धान की बुआई के लिए आए होंगे। सुनो, तुम मना कर देना, कोई ज़रूरत नहीं। एक तो पूरा मेहनताना भी नहीं देते और मुखिया वाला रुआब अलग से दिखाते हैं। बता देती हूँ, अगर हाँ बोले तो मुझसे बुरा कोई ना होगा। मुखिया के आने पर आलोकी ने नाक भौं बनाते हुए अशोक से कहा, अरे तुम काहे बेमतलब की बात लेकर शुरू हो जाती हो? एक तो मुखिया जी इतनी बड़ी हवेली छोड़कर अपने घर पर आए हैं, चाहते तो क्या मुझको हवेली पर ना बुला लेते? लेकिन तुमको इन सब बातों से क्या? तुम हो कि अलग ही राग छेड़े बैठी हो। और मैं कहता हूँ, जब काम करवाएँगे तो भैया मेहनताना भी देंगे, तुम बस जल्दी से चाय बना दो। हम्म, ठीक है फिर, करो अपनी मर्ज़ी, लेकिन बाद में मेरे सामने अपना दुखड़ा मत रोना। मैं चाय बना देती हूँ, कहो तो नाश्ता भी बना दूँ। आलोकी ने उसी बेरुखे अंदाज में कहा, नहीं नहीं, तुम तो बस चाय बना दो, बहुत मेहरबानी होगी तुम्हारी। अच्छा पहले हमको जग और चार गिलास दे दो और एक प्लेट में बतासा भी दे दो। अरे ये क्या, घड़े में पानी भी नहीं भर के रखा? चल भाई अशोक, नलके पर ही चलकर ठंडा पानी भर भर ले, इनसे कुछ और बोलना गुनाह होगा। अशोक ने अपने आप से बात करते हुए कहा, अब इस नलके का क्या करूँ? अभी पिछले ही महीने ठीक करवाया, फिर से पानी छोड़ रहा है, बताओ। घड़े में पानी भर कर रखा होता तो यूँ घर में घुसे औरतों की तरह पानी पत्ता के इंतज़ाम न कर रहे होते। मुखिया जी मेरे बारे में पता नहीं क्या सोच रहे होंगे कि बताओ, घर से बाहर निकलने का नाम ही नहीं ले रहा है, साला जोरू का गुलाम हुआ बैठा है। अशोक ने फिर एक बार अपने आप में बड़बड़ाते हुए कहा। फिर उसने अपनी पत्नी को आवाज़ लगाते हुए कहा, सुनो, जब चाय बन जाए तो आवाज़ दे देना, आकर ले जाएँगे। ये विशाल पता नहीं कहाँ मर रहा है, आने दो आज, पहले उसे उसी की सेवा करूँगा, बाकी सब काम बाद में। अशोक घर से बाहर की ओर बोलता हुआ निकला।
ये लीजिए मुखिया जी, आप पानी पत्ता कीजिए। अशोक ने मुखिया जी की ओर पानी बढ़ाते हुए कहा, अरे अशोक, ये पानी वानी चलता रहेगा, तुम बैठो अभी। मुखिया इतना बोला ही था कि अशोक वहीं ज़मीन पर बैठ गया। अशोक को इस तरह ज़मीन पर बैठते देख मुखिया ने फिर से कहा, अरे अरे अशोक, तुम नीचे काहे बैठ रहे हो? ऊपर खटिया पर बैठो। अब अपने घर पर भी कोई नीचे बैठोगे? नहीं मुखिया जी, मैं नीचे ही ठीक हूँ। और वैसे भी आपके बराबर मैं थोड़ी बैठ सकता हूँ। देखा बलवंत, हमको कहे थे ना कि अशोक हमको अपने बड़े भाई के जैसा मानता है। इतनी इज़्ज़त तो कोई अपने सगे को नहीं करता, जितनी अशोक हमारी करता है। तो हम भी अशोक को अपने छोटे भाई से कम नहीं समझते। जैसे हमारे लिए राजेश, वैसे ही अशोक। क्यों अशोक, कुछ गलत तो नहीं कह रहे? मुखिया ने राजनीति वाली बातों में अशोक को उलझाने की नीयत से कहा। <laughs> नहीं नहीं मुखिया जी, आप काहे गलत बोलेंगे? आप हमको छोटे भाई के जैसे ही मानते हैं। अशोक थोड़ा खिसियाता हुआ बोला, लेकिन अशोक को इन नेताओं की इतनी समझ कहाँ थी? ये मुखिया नेता लोगों का तो ऐसा ही था कि ज़रूरत पड़ने पर ये किसी को भी गधा, किसी भी गधे को बाप बोल सकते थे। अगर अशोक को यहाँ छोटा भाई बोलने से काम बनता है तो इसमें हरज भी क्या है? खैर, तभी अशोक ने विशाल को आते हुए देखा। जब विशाल पास से गुजरने लगा तो अशोक ने कहा, अरे ओ विशाल, कहाँ घूम रहे थे? घर पर कोई आया है? तुम्हें इस सबसे कोई मतलब है या नहीं? अब अगर आवारा करती हो गई हो तो यहाँ आकर मुखिया जी के पैर छूकर आशीर्वाद ले लो। अरे अरे, बस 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 बस। अशोक, तेरा लड़का तो बहुत बड़ा हो गया है। कितने साल का हो गया है? मुखिया ने विशाल को कंधों से पकड़कर खड़ा करते हुए पूछा। मुखिया जी इस मार्च में बारह साल का हो जाएगा, लेकिन मजाल है जो एक दिन भी मेरे साथ खेत गया हो, बस दिन भर आवारा गर्दी। अरे अशोक, अभी खेलने दो लड़के को, बाद में तो काम ही करना है। अपने नाम जैसा विशाल काम भी करेगा। क्यों विशाल, करोगे या नहीं? अच्छी मुखिया जी, काहे नहीं करेंगे, बिल्कुल करेंगे जी। हे विशाल, जा अपनी मम्मी से पूछ तो चाय चाय बनी कि नहीं? और मम्मी से पैसे लेकर भाग के दुकान से बिस्कुट ले आ। अशोक ने विशाल को वहाँ से भगाने के इरादे से कहा। विशाल के चले जाने के बाद मुखिया ने अशोक से बात जारी रखते हुए कहा हाँ तो अशोक, तुमको तो पता ही है, सरपंची के चुनाव आ रहे हैं। हम जानते हैं कि तुम वोट हमें ही दोगे, लेकिन हमारा भी तो फ़र्ज़ है कि तुमको आर्थिक मदद दें। तो बस इसी सिलसिले में आए हैं भाई। जी मुखिया जी, लीजिए चाय पीते पीते बता दीजिए, हमें क्या हुक्म है। आप चिंता नहीं करें, मजाल है कि जो हमारे कस्बे से एक भी वोट बाहर चला जाए। अशोक ने मुखिया और बाकी सभी जन की और चाय का गिलास बढ़ाते हुए कहा, हमें पता है अशोक, यही से तो हम तुम्हारे पास आए हैं। बात यह है कि अपनी जोरों को साथ लेकर तुम्हें शहर जाना है। अब मुखिया जी मुद्दे की बात पर आ गए थे। काहे मुखिया जी? अशोक मुखिया जी की बिना पूरी बात सुने ही बीच में बोल उठा। काहे कि तुम दोनों को शहर जाकर बैंक में खाता खुलवाना है। और वो क्या है ना, हम तुमको तुम्हारे पूरे गाँव की ज़िम्मेदारी सौंप रहे हैं। अब ज़िम्मेदारी तुम बिना पैसे के तो संभाल नहीं पाओगे। इसीलिए हम तुम्हारे खाते में पार्टी की ओर से पैसा जमा करवा देंगे। फिर तुम्हें ये देखना है कि कहाँ किसको कितना देना है। लेकिन एक भी वोट बाहर ना जाने पाए, इस बात का खास ख्याल रखना। मुखिया ने पूरी बात को स्पष्ट रूप में बता दी और कहा अच्छा अशोक, हम लोग चलते हैं। अभी साढ़े दस ही हुआ है, मेरी मानो तो तुम आज ही जाकर खाता खुलवाओ, ताकि कल तक अकाउंट नंबर मिल जाए और फिर हम कल ही पैसे भी जमा करवा देंगे तेरे खाते में। अब शुभ काम में देरी क्यों करनी? क्या कहते हो अशोक? जी मुखिया जी, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हो। मैं और मेरी रुगाई आज ही जाकर खाता खुलवाते हैं। चलो, ये काम भी ठीक हो गया। अच्छा अच्छा अशोक, अब हम इजाज़त दो और तुम भी शहर जाने की तैयारी करो। ठीक है मुखिया जी, जय श्री राम जी की। सुनती हो? चलो जल्दी करो, हमको शहर जाना है। मुखिया को अपने घर से विदा करते ही अशोक ने आलोकी को आवाज़ दे दी थी। क्यों जाना है शहर? बता गए होंगे मुखिया जी तुमको कुछ काम वाम, और तुम बिना अपना दिमाग लगाए उन्हीं की हाँ में हाँ मिला के चल दिए शहर। आलोकी अभी भी मुखिया के आने की बात को लेकर भड़की हुई थी। अरे मुझे क्या ज़रूरत दिमाग लगाने की? जब तुम हो दिमाग लगाने के लिए। और अगर दिमाग लगा लिया हो तो तैयार हो जाओ, तुम भी मेरे साथ शहर चली रहो। अशोक ने ज़रूरी बात बताते हुए कहा। सुनो जी, पोछा बर्तन करना है, कपड़े भिगो कर रखे हैं, दोपहर का खाना भी बनाना है। इतना सब काम छोड़कर मैं तुम्हारे साथ शहर चलूँ? शहर में क्या रखा है? ये बाज़ार और शहर में मर्दों का काम होता है। औरत को अपने झाड़ू, पोछा, चकला, बेलना से ही नहीं फुर्सत मिलती। इसलिए बोल रही हूँ, तुम जाओ शहर, मैं नहीं जा रही हूँ। आलोकी ने जमाने भर के काम इस इरादे से बताया कि उसे शहर जाना ही ना पड़े। कितना बक बक करती हो, जब मैं बोल रहा हूँ तुम्हें भी साथ चलना है तो चलना है बस। मुखिया जी बोल कर गए हैं, तुम दोनों अपना अपना बैंक में खाता खुलवा लो, उसी में पैसा डालेंगे। समझी कुछ या अभी भी नहीं? अब ज़्यादा विलंब ना करो, जल्दी तैयार हो जाओ। पहले ही ग्यारह बज गए हैं, बीस किलोमीटर जाना भी है, तो छोड़ो काम, वरना वापस आते आते शाम हो जाएगी। तुम जल्दी तैयार हो जाओ, तब तक मैं साइकिल साफ़ करके टायर में हवा देख लेता हूँ। इतना बोलकर अशोक ने कपड़ा लेकर साइकिल साफ़ करना शुरू कर दिया। वहीं दूसरी ओर आलोकी कुछ ही देर में तैयार होकर आ गई और बाहर आते हुए कहा, चलो मैं तैयार हो गई। अरे आप तो अभी भी वही बूसट पहने हो, बदल लो, थोड़ी गंदी जान पड़ रही है। आलोकी ने अशोक को सलाह देते हुए कहा, नहीं नहीं ठीक है, अब और देर करना ठीक नहीं, चलो बैठो साइकिल पर।
बेटा विशाल, हम लोग शहर जा रहे हैं, तुम कहीं मत खेलने वेलने मत निकलना, ठीक है? अशोक विशाल को हिदायत देकर साइकिल की पैंडल मारता निकल गया। खैर, मार्च के महीने में इतनी ज़्यादा तो गर्मी होती नहीं, फिर भी 20 किलोमीटर साइकिल चलाते चलाते अशोक पसीने से नहा उठा था। साइकिल के लोहे वाले कैरियल पर बैठे बैठे अलोकी का भी बुरा हाल हो गया था। अब तो हाल ये था कि सड़क पर जैसे कोई गढ़ा आता तो अलोकी की जान निकलने को हो जाती। शहर पहुँचते पहुँचते डेढ़ बजने को थे। उसी वक्त अशोक ने एक राहगीर से पूछा, भैया, यहाँ कहीं कोई बैंक होगी? अगर जानते हो तो बता दो। हाँ हाँ बस यही तो अगले चौक पर है ना। पता लगे तो वहीं किसी से पूछ लेना, अगर ना पता लगे तो। गोल चौक कहाँ है? अरे बस चौक के बगल में ही बहुत बड़ी बैंक है। एक राहगीर ने अशोक को बैंक का रास्ता बताते हुए कहा। हाँ ठीक है भैया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। उस राहगीर का धन्यवाद करने के बाद अशोक साइकिल की पैडल मारता हुआ आगे निकल गया। यही बैंक है क्या? आलोकी ने साइकिल के रुकते ही सामने बड़ी सी बिल्डिंग की ओर देखते ही कहा। लग तो मुझे भी यही रहा है, बल्कि लिखा तो कहीं नहीं है, कैसे पता चले? अशोक ने आलोकी की हाँ में हाँ मिलाते हुए कहा। अरे वो ऊपर देखो, कुछ लिखा तो है, क्या लिखा है वो? आलोकी ने बैंक के बोर्ड पर बैंक का नाम की ओर इशारा करते हुए पूछा। हाँ तुम्हारी अम्मा को ले आते तो वो बता देती कि क्या लिखा है। दिख नहीं रहा इंग्लिश में लिखा है, और मुझे इंग्लिश पढ़ने कहाँ आती है? अब तक साइकिल चलाकर अशोक थक चुका था तो अशोक ने खींचते हुए कहा, चलो अंदर चल के पूछ लेते हैं। जब अशोक और आलोकी गेट पर पहुँचे तो दरबान ने उनके लिए गेट खोल दिया। दरबान ने उनकी ओर देखा और सोचने लगा कि ये कंगाल लोग बैंक में क्या लेने आए हैं। लेकिन दरबान कुछ बोला नहीं। बैंक में घुसते ही उन दोनों को लगा कि ये जैसे स्वर्ग में पहुँच गए हैं। आलोकी से रहा नहीं गया और बोल पड़ी, कितनी सफ़ाई है यहाँ, लाइट भी खूब सारी लगी है, बाहर कितनी भयंकर गर्मी है और यहाँ इतना ठंडा कैसे है पता नहीं। मुझको तो ये एकदम स्वर्ग जैसा लग रहा है। आलोकी बैंक को देखकर हैरान हुई जा रही थी। अच्छा अच्छा आप चुप हो जाओ कि सबको बता के मानोगी कि हम लोगों ने ऐसा पहले कभी नहीं देखा। अशोक आलोकी को चुप करवा ही रहा था, तभी एक लड़की उनकी ओर आती हुई दिखाई दी। Welcome to New World Bank. Good afternoon sir, how can I help you? Ashok एक टक उस लड़की की ओर देखता रह गया। कितनी सुंदर और इतनी जल्दी कीटर पिटर क्या भूल गई। अशोक के तो कुछ पल्ले ही न पड़ा। वहीं दूसरी ओर अलोकी उसको ऐसे देख रही थी कि जैसे वो लड़की किसी दूसरे ग्रह से आई हो। कभी अलोकी उस लड़की का मर्दों की तरह पहनी शर्ट को देखती तो कभी उसके घुटनों तक पहनी स्कर्ट को और फिर उसके बूटनुमा सैंडल को। लड़के ने उन दोनों को अपनी ओर इस तरह देखते हुए पाया तो वो समझ गई कि इन्हें मेरी बात समझ नहीं आई। उसने फिर दोबारा सहजता से ही पूछा, सर मैं आपकी क्या मदद कर सकती हूँ?
हाँ जी जी हम दोनों को बैंक में खाता खुलवाना है तो आप हमारा खाता खोल दीजिए। हिंदी में सवाल सुनने के बाद अशोक ने तपाक से जवाब देते हुए कहा, श्योर सर, why not. इतना कहते हुए लड़की को फिर एक बार अपनी गलती का एहसास हुआ। उसने अपनी गलती सुधारते हुए कहा, क्यों नहीं सर, हमारे बैंक में दो तरह के खाते खोले जाते हैं, प्रीमियम और प्रीमियम प्लस। मैं बारी बारी आपको इन खातों के बारे में जानकारी दे देती हूँ, आपको जो अच्छा लगे आप खुलवा सकते हैं। हम अपने ग्राहक को सबसे अच्छी बैंकिंग सुविधाएँ देने में प्रथम स्थान पर हैं। प्रीमियम प्लस खाता आप सिर्फ़ दस हज़ार रुपये जमा करवा कर खुलवा सकते हैं, जिसमें आपको हम सात परसेंट ब्याज दर मिलता है और दूसरा प्रीमियम खाता मात्र पाँच हज़ार की जमा राशि से खुलवा सकते हैं। उस बैंक वाली महिला ने बड़े प्यार से उन दोनों को खाते की जानकारी दी। हाँ, लेकिन हम लोग तो इतने पैसे लेकर ही नहीं आए। हमें तो मुखिया जी बोले कि जाकर बैंक में खाता खुलवाओ। पैसों के बारे में तो उन्होंने कुछ बताया ही नहीं। अब इसीलिए इतने पैसे लेकर नहीं आए, आप हमारा खाता खोल दीजिए बस। मुखिया जी बोले कि वो हमारे खाते में पैसे जमा करवा ही देंगे। पैसों की बात सुनकर अशोक चिंताजनक स्वर में बोला था, सर बिना फ़र्स्ट डिपॉजिट मतलब कि बिना शुरुआती राशि के खाता तो नहीं खोल सकते, पैसे तो आपको अभी ही जमा करवाने होंगे। मैडम जी मैं भी इनको यही समझा रही थी कि बिना अपनी बुद्धि लगाए मुखिया जी के कहने पर इतनी दूर आना ठीक नहीं, लेकिन ये कहाँ मेरे सुनने वाले हैं। मैं जब भी कुछ बोलती हूँ तो मेरा मुँह पकड़ लेते हैं। अब मैडम जी आप ही कुछ रास्ता बताइए, इतनी दूर आए हैं तो काम भी नहीं हुआ। देखिए सर, बिना पैसों के अकाउंट खुलना तो असंभव है, लेकिन अगर अभी आप पैसे लेकर आ जाते हैं तो आपका खाता खोल देंगे। सर I D proof तो लेकर आए थे या वो भी नहीं लाए? I D proof मतलब? आ, मतलब आपका पहचान पत्र। हाँ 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 जी, पहचान पत्र तो लेकर आए हैं। अगर पता होता इतने पैसे लगेंगे तो उसका भी इंतज़ाम कर लेते। अब इस शहर में हम पैसे कैसे लेकर आए? अलोकी एक काम हो सकता है, तुम यहाँ रुको, हम मुखिया जी से पैसे लेकर आते हैं और फिर खाता खुलवा लेंगे। अशोक ने आलोकी को एक सुझाव सुझाते हुए कहा। किशोरी की बात सुनकर बैंक की वो लड़की बीच में बोल उठी, ठीक है सर, हमें कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ध्यान रखिएगा कि आपको चार बजे से पहले आना होगा, क्योंकि बैंक चार बजे तक ही खुलता है। उसके बाद आपका खाता खुलना असंभव है। तो यदि चाह रहे हैं तो इस बात का ख्याल रखिएगा। मैडम जी अभी वक्त क्या हो गया है? आ, सी अभी तो सिर्फ़ दो ही बचे हैं, अभी आपके पास दो घंटे का वक्त है, वरना आपको कल खाता खुलवाने आना पड़ेगा। आलोकी मैं अकेले चला जाता हूँ और मुखिया जी से पैसे लेकर आता हूँ, तुम इधर उधर मत चली जाना, मुझसे जितनी जल्दी हो सका उतनी जल्दी वापस आ जाऊँगा। अशोक ने बिना समय गवाए अपनी साइकिल उठाई और पूरी रफ्तार से साइकिल चलाना शुरू कर दिया। मुखिया जी के घर पहुँचते पहुँचते तीन बजकर पांच मिनट हो गए थे। वो मुखिया जी से मिला और पूरी राम कहानी शॉर्टकट तरीके से सुना दी। मुखिया जी ने अशोक की बात सुनकर कहा, अरे अशोक, तुम ऐसी कौन सी बैंक में चले गए जहाँ सिर्फ़ खाता खुलवाने के लिए इतने पैसे जमा करवाने पड़ रहे हैं? तुम्हें तो हरिनगर वाली समृद्धि बैंक में खाता खुलवाने के लिए भेजा था ना? वहाँ पाँच सौ रुपये में खाता खुल जाता है। चाहो तो एक हज़ार मुझसे ले जाओ और समृद्धि बैंक में खाता खुलवा लो। अशोक ने मुखिया जी से हज़ार रुपये लिए और वापस शहर की ओर रुख किया। वो जितनी तेज हो सकता था, उतनी तेज साइकिल चला रहा था कि तभी एक चौराहे पर अशोक के साइकिल की ब्रेक नहीं लगी और दूसरी ओर से तेज रफ्तार से आ रही ट्रक की चपेट में आ गया। ट्रक वाले ने बिना अशोक का हाल देखे ट्रक को और तेज़ी से भगाना शुरू कर दिया और भगाता हुआ दूर निकल गया। अशोक की ट्रक से टक्कर होने के बाद कुछ लोग ज़रूर आए थे देखने, लेकिन तब तक अशोक मर चुका था। लेकिन उन संजय लोगों ने बस इतना किया कि अशोक जो अब तक लावारिस लाश बन चुका था तो उसी लाश को टांग से खींचते हुए सड़क के किनारे करके आगे बढ़ गए थे। वहीं दूसरी ओर अलोकी को चार बजने के बाद बैंक से बाहर निकाल दिया गया था। कुछ देर तक वो भी अशोक का बैंक के बाहर खड़ी इंतज़ार करती रही। बाद में वो अशोक को ढूँढने के लिए बैंक से गाँव की दिशा में चल पड़ी। कुछ दूर चलने पर अलोकी को एक ऑटो दिखा। तो अलोकी ने सोचा, अलोकी ने सोचा कि ऑटो वाले को रास्ता पूछ लेती हूँ। वैसे भी मेरे तो वो तो आ ही रहे होंगे, उनके साथ गाँव वापस चली जाऊँगी। भैया ये इमरतीपुर जाने के लिए कौन से रास्ते से जाना होगा? उस ऑटो में ऑटो चालक के साथ उसका उस ऑटो चालक में के साथ उसका एक साथी भी बैठा हुआ था। उन्होंने आलोकी को देखा। आलोकी को देखते ही वो इस बात को भाग गए कि ये कोई शहर वाली नहीं है। अगर समझदारी से काम लिया जाए तो आज की रात रंगीन निकलेगी। तो ऑटो चालक के साथी ने कहा, बस बस, यही सड़क सीधा चली जाइए, फिर दो किलोमीटर के बाद बाएँ और फिर थोड़ी दूर सीधा चलकर आगे से दाएँ, बाद में सीधी सड़क इमरतीपुर के लिए चली जाएगी। लेकिन वो तो बहुत दूर है, अब लगभग पच्चीस किलोमीटर दूर पड़ेगा। अगर तुम चाहो तो हम तुम्हें विक्रम घाट तक छोड़ सकते हैं। उसके बाद तुम आगे खुद ही चले जाना, फिर तो तुम्हें भी बीस किलोमीटर ही जाना रहेगा। भैया मेरे वो आ ही रहे होंगे तो अगर आप लोगों को वो रास्ते में दिखें तो ऑटो रोक देना। आपका जो पैसा बनेगा उनसे लेकर आपको दे दूँगी। अरे तुम भी काहे पैसे की बात करने लगी, हमें लगा तुम परेशान हो, इसीलिए इंसानियत के नाते बोले, पैसे की कोई बात ही नहीं है। अपनी बात बनाते हुए दोनों ने मुस्कुराते हुए कहा, आप दोनों का बहुत शुक्रिया, आप लोग बहुत भले इंसान हो, वरना कहाँ कोई किसी की मदद करता है। भगवान आप दोनों का भला ही करेंगे। अरे बहन, तुम शर्मिंदा कर रही हो, चलो बैठो वरना देर शाम हो गई तो मुसीबत हो जाएगी। हमारे ऑटो में लाइट जो नहीं जलती।
अलोकी के ऑटो पर बैठते ही एक ड्राइवर सीट पर बैठ गया और दूसरा अलोकी के बगल में बैठ गया। जब अलोकी ने उसे पीछे बैठते हुए देखा तो कुछ कहना चाहती ही थी कि तब तक वो दूसरा इंसान अपनी गंदी से मुस्कान ले बोला, अरे वो क्या है ना, आगे पुलिस वाले खड़े होते हैं। अगर अगली सीट पर दो लोग को बैठे देखा तो चालान काट देंगे, समझ रही हैं ना आप? अलोकी कुछ नहीं बोली और चुपचाप उस इंसान से थोड़ी दूरी बनाते हुई बैठी रही। अभी ऑटो थोड़ी ही दूर तक गया होगा कि चालक ने ऑटो को एक शराब की दुकान के सामने रोक दिया और पीछे बैठा इंसान कूद कर दुकान की ओर बढ़ गया। तब ऑटो वाले ने कहा, अब वो क्या है ना कि दिन भर ऑटो चलाते चलाते शरीर थक जाता है तो दवा दारू की ज़रूरत पड़ ही जाती है। इतनी देर में वो पीछे बैठा इंसान वापस आ गया और चालक ने फिर ऑटो चलाना शुरू कर दिया। जब ऑटो चलते चलते थोड़ा सुनसान इलाके में आ गया तो ऑटो ड्राइवर ने ऑटो को एक खंडहर की ओर मोड़ दिया। अलोकी बोलने वाली ही थी कि भैया ये कहाँ ले जा रहे हो? लेकिन तब तक पीछे पीछे बैठे पीछे बैठे इंसान ने अलोकी का मुँह ज़ोर से दबाते हुए अलोकी को बाहों में जकड़ लिया था। अलोकी ने चिल्लाने की बहुत कोशिश की, लेकिन उसकी चीख उस दूसरे इंसान की हथेलियों में सिमट कर रह गई। उन दोनों ने अलोकी के साथ रात भर हैवानों जैसा सलूक किया। अगले दिन अलोकी की लाश साड़ी में लिपटी हुई खेत में पड़ी मिली। वो फट चुकी साड़ी लोगों की नज़रों से अलोकी की लाश की भी इज़्ज़त बचाने में नाकामयाब होती दिखाई दे रही थी। हैप्पी एंडिंग हैप्पी एंडिंग ख्वाब ख्वाहिशें सिर्फ़ कहानियों में ही पूरे होते हैं। देखे हैं मैंने। लेकिन ये तो अशोक और अलोकी की असली ज़िंदगी थी और असली ज़िंदगी में इंसान नहीं, शैतान रहते हैं। शख्सियत से ज़्यादा उसका स्टेटस मायने रखता है। माँ बाप से तकरार और फॉलोअर्स से प्यार दिखाता है। वर्चुअल लाइफ से निकलकर रियल लाइफ में जीना सीखें, वरना अलोकी जैसी घटनाएँ होती रहेंगी और हम लोग स्टेटस अपडेट करने के लिए मोमबत्ती जलाते रहेंगे। और बात रही विशाल की तो आप लोग सोच ही सकते हैं कि बिना माँ बाप का बच्चा कैसा होगा। जो दिन भर खेलता था, आज वो दो वक्त की रोटी के लिए दिन भर खेत में मेहनत करता है। गरीब है पर छोड़ नहीं। अक्सर मैंने देखा है कि लोगों को कहते कि भगाओ साले को वरना कुछ उठाकर ले जाएगा। समाप्त। कहानी लेखक नीलकंठ मिश्रा नीरज। धन्यवाद। कहानी आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। कहानी अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मुझे स्पॉटिफाई पे, अमेज़न पर, गूगल पर और YouTube पर भी फॉलो करें, फेसबुक पर भी फॉलो करें। तो मिलते हैं नई कहानी में नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए सबको नमस्ते, सबको प्रणाम।